Hey guys, good morning, welcome back to nursing Rani vlog. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो SBI receipt collect कैसे करते हैं, मतलब वो रिसिप्ट को कैसे निकालते हैं, स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूंगी आपको, क्योंकि बहुत लोगों का कमेंट आया था, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा था इसीलिए। और और एक पॉइंट कि आप लोग पहले सारा वीडियो को, पूरा वीडियो को वॉच ज़रूर कीजिए। मैंने सब कुछ बताया रहता है वीडियो में, फिर भी आप रिपीटेड एक ही क्वेश्चन करते रहते हैं, ये तो गलत बात है ना। पहले वीडियो तो देखिए, उसके बाद पूछना है। मैंने बताया कि वो सर्टिफिकेट देना है तो ये कंपलसरी है देना है, इसमें पूछने वाली क्या बात है।
हे गाइस, आप लोग को बहुत ज़्यादा डाउट हो रहा था कि जो Payment करना है मतलब SBI COLLECT के थ्रू वो कैसे करे, मतलब सब मुझे पूछ रहे थे बार बार। तो मुझे कैफ़े का तो इतना नहीं पता, लेकिन प्रोस्पेक्टस में जो लिखा हुआ है मैं उसको समझाने की कोशिश करती हूँ आपको। आप ये चीज़ कैफ़े में दिखा सकते हैं, उनको समझ में आ जाएगा, ठीक है। बाकी लोग इतना मतलब मैं सबको रिप्लाई नहीं दे सकती थी, इसलिए मैं सोची क्यों ना वीडियो ही बना देती हूँ, ठीक है। तो प्रोस्पेक्टस में जो लिखा है स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है, ठीक है, एकदम अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। जैसे देखिए लिखा हुआ है step four payment through SBI collect, ठीक है। इसमें पहले लॉग लॉगिन करना है W W dot online S B I dot com पर, ठीक है। इस पर आप लॉगिन करिएगा तो आपका ना ये वाला ओपन हो जाएगा, ठीक है। फिर क्लिक करना है कहाँ पे, SBI COLLECT में क्लिक करना है, जैसे लिखा हुआ है click on SBI collect, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, tick the box of term and condition, कुछ कुछ कंडीशंस टर्म आपको पूछेंगे, उस पर आपको टिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्लिक प्रोसेड में जाना है, ठीक है। वहाँ प्रोसेड का ऑप्शन आएगा तो आप वहाँ पे क्लिक कर लेना। उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, आपको सेलेक्ट, ठीक है, स्टेट सेलेक्ट करने के लिए मिलेगा, तो आप जहाँ से भी हो, झारखंड से, बिहार से, आप स्टेट सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फिर यहाँ पे ना इंडस्ट्री आपको पूछेगा कि कौन सा टाइप का इंडस्ट्री है, तो आप वहाँ पे BSL लिखिएगा, ठीक है। उसमें आपका टाइप हो गया। उसके बाद आपका आ जाएगा क्लिक गो, ठीक है। उसके बाद आगे क्लिक करके आपको जाना है, उसमें ना सेलेक्ट करना है steel authority of India limited industry में, ठीक है। उसमें सेलेक्ट करना है आपको कि स्टील अथॉरिटी इंडिया का, उसमें आ जाएगा ऑप्शन आ जाएगा, आप सर्च करोगे तो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फिर सेलेक्ट करना है किस चीज़ के लिए आप Payment कटवा रहे हो, ठीक है, मतलब Payment कर रहे हो, तो यहाँ पे लिखा हुआ है select B S L B G H nursing admission fee, ठीक है। तो उस कैटेगरी को आपको वहाँ पे लिखना है, ठीक है, फुलफिल करना है कि आप एडमिशन फ़ी Payment के लिए B S L B G H में nursing admission के लिए वो लिखना है, ठीक है। उसके बाद फिलअप क्या करना है, अपना पर्सनल डिटेल, ठीक है। उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल वहाँ पे इंटरफेस आ जाएगा, एक फॉर्म जैसा निकलता है, उसमें आपको नेम पूछेगा, डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, मोबाइल नंबर पूछेगा एंड अदर जो भी इंफॉर्मेशन वहाँ पे लिखा रहेगा, फ़ोन नंबर वगैरह सारा कुछ वहाँ पे है करना है, ठीक है। उसके बाद आप सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। सबमिट करने के बाद वहाँ पे आपका Payment हो जाएगा। Payment होने के बाद आप उस रिसिप्ट का प्रिंट आउट निकाल लीजिए, ठीक है। प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, बस इतना इजी तरीके से तो यहाँ पे दिया हुआ है, ऐसे ही आपको करना है, ठीक है।
आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि क्या से प्रोसेस है SBI receipt का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।